अब जो नियक्स स्टापिक है वो है कि लुजट पppt चर च성 फीक है। अब हम बात करेंगे शेकिंग हम कैसे कर सकते हैं कितने तरीके से मांने पास पॉशिय الاक द्रैमेंश हुरित हैं बन द्रैमेंशन ट्रैंशन थे नमेंशन तो फिरोज प्लेंग ठीक है शिंपल साओं कोई बी चीज बंडानीमेंशन में होती तो उसके पास क्या होती आपकी लैंथ तो जो वाल्स भाइन है इसे रखें अजुआ अश्के लेंट लेंट हो तम उसको बोल सकते हैं बंडानीमेंशन थीक है अब देखिए यहां पर अगर इ टाचिंग एटम आप स्फेर वोल सकते हैं और स्फेर इस्फेर बिद्दा कि नाइवर इस्फेर चीक है ना यहीं कि कितने नमबर आप इस्फेर से अपने परोसी टच कर रहे हैं तो आप हो अपने परोसी की संख्या को कांट कर लीजेगा भाहिए आपका क्या होगा कॉडिने नंबर तो मैं किसी एक को देखता हूं और मैं इसको देखूं एवाले को तो इसको कॉण टाच कर रहा है बी और सी यह सी है यह भी है तो इसका जो कॉडिनेशन नंबर है वो कितना आपका टू तो वन डामेंशन टू डामेंशन क्लोज पैकिंग तो इस पैकिंग को करने के लिए हमें पास दो रास्ते हैं ठीक है पहला रास्ता और यह हमें पास दूसरा रास्ता ठीक है ना दूसरा रास्ता दिखाई दे रहा है चाला हो जाए तो पहले रास्ते पे अगर मैं पैकिंग करूं आपकी अब क्या होगा आपके पास लंबाई के साथ साथ चोड़ाई भी होगी है ठीक है यह एटम्स हैं कुछ कि पूरा क्रिश्टल तो नहीं रेपेंट कर सकते काफी बड़ा है लेकिन इसमें से छोटा सा इसा चुरा लिया है एक दो कि टच कर रहे हैं यह दूसरे को आपस में कि पर्याप्त है ठीक है तो देखिए यह क्या गिया मैंने कि यह आपको फस्ट रो के दिखाई दे रहे हैं अटम्स उन एटम्स के जश्ट नीचे और एकम्स लगा दिया है मतलब क्या है एक लेयर जो है उसके लेयर दूसरी यानि कि मैं आपसे बात करम उँ तो इसका जो point है center का और इसका जो point है वो एक ही line पर हैं ऐसे ही इसका और इसका किस पर है same line पर similarly इसका इसका कैसे है same line पर same line पर same line पर ठीक है ना तो यह जो points है वो सारे आपके कैसी है same line पर हैं तो हम इसे बोल देंगे बेटा कि यह जो packing है इस packing में हुमने atoms रखे हैं उनके centers कैस यहां से आपको कुछ नजर आ रहा होगा है तो poster by मैं इसको देखूं इस को देखूं इस वाले पउइं 부분이 में देखूं इस ऑले स्फिर को देखूं तो यह कितना एश ह्र से टच और मैंने इसको जॉइंड किया तो मेरे पास क्या आया एक स्क्वेर बनके आया तो मैंने इसको बल दिया स्क्वेर क्लूज पेकिंग इन टू डामेंस जिसका क्यों पर कितना है फोर कैसे पता करेंगा तो अब देख लीजिए यह कोई स्फियर है इस से जुड़ी है एक यह एक यह एक यह एक यह और एक यह फिर से आपका यह स्फिर बन गया इस से चार अधर इस जुड़े हुए है तो इसका जो क्योंदेशन नंबर है वेटा वह कितना है फोर मीज समझ गए होगे पहला उसके जस्ट नीचे दूसरा जस्ट नीचे तीसरा जस्ट नीचे चौथा तो इस प्रकार से आपके पास लंबाई भी है और वेटा आपके पास चोड़ाई भी है तो यह टू डायमेंशन एए टायप एरेंजमेंट ठीक है यह जो अरेंजमेंट है यह क्या आपका एए टायप एरेंजमेंट है किसका टूडी कि स्क्वेर क्लोज फेक अब इन्हीं एटम्स को मैं दूसर तरीके से arrange करने की कोईसिस कर रहा हूं तो देखिए अगोर से पहली layer ठीडा, अब दूसारी layer देखीए डिप्रेसं में है यानिकि जो ये दू difference में है अधर यट्म को डालने की कोईसिस कर रहा हूं तो ये जो आपका item है किमें डिप्रेसं में ठीक है? अब यह layer होगई फिर second layer होगई third layer जो हो first one जैसी लेके चलने हैं आपको ठीक है? यह first layer होगई उसके बार अगर मैं और layer लूँ तो फिर second की layer जैसी layer ले ले लेंगे तो उसके items आप एक हाएंगे यहां आएंगे गो और से देखी ज़रा है इसको ठीक है ना सब के लिए हो जाएगा टो देखी ज़रा turtles आप पहली layer के items उसके depression में दूसरी layer के फिर पहली layer के तो अगर गार मैं इसको नाम दूहू तो मुले पहली layer के Hmm A । दूसरी क्या है B फिर क्या आогод आई है संद्द plays A. तो इन दोना में एक difference ऐया कि इसमें leaders थी हो सारी एक जैसी सी है बट . हमने किसको डाल दिया है दूसरी आने उसको अमने नाम देदी अब भी ठीक है अब देखिए यह जो पैकिंग होई उसमें किसी एक स्पेर को पगर ली जेगा और उसका कॉरियरेशन नमबर निकाल लेंगे आपको पता चल जाएगा बो जो पैकिंग है वो किस टाइप की पैकिंग है ठीक है ना मेंटा किलियर हो गया होगा तो झेल रहा है दिखाई दे रहा है देख लिए मैंने तो देखिएगा अब तो देखिएगा क्या रेंट मिलता है तो यह मिलाने की कोसिस की जब में आप तो बेटा यहां पर मुझे क्या मिला था इस फियर यहां क्या मिलना है क्या मिलना है यहां कि इस स्फियर की जो भुजाएं है उसमें कितनी बुजाएं है यानि कितनी साइट से है लेट इस तो यह क्या बनीगा आपका है तो मैं इसका नम बोल दिया है हेग्जागोनल किलोज पैकिंग इन डाइमेंशन ठीक है अब इन दोनों में बैटर कौन सी है हमें वह यह पूछ रहा है कि ए यह सॉरी स्क्वेर क्लोज पैकिंग यहां पर भी मैं लिख दे रहा हूं हेग्जागोनल किलोज पैकिंग इन टूडी अब बेटा कभी कभी कुश्चन क्या बनता है कि इन दोनों में अच्छी कौन सी है तो अच्छी कौन सी होगी जो मोर इफीसियंट होगी देखो दोन उसे में सेम रखने की कोसिए तीक अब अच्छी आपकी बों होगी जो ज़्यादा एफीसियंट होगी ठीक है तो अगर इस्पेस ऑकुपाई की बात करें एसके दोरा और इसके दोरा इसके दोरा तो टोटल इस्पेस ऑकुपाई होता है वह कौता आपका 52.4 परसेंट ठीक है ना तो जो इस फेस occupied होता है by square close packing in 2D वो होता है 52.4% ठीक है ना और इसके दोर आपका occupy होता है वो something about 60.2% होता है साहे 60.2% आप confirm कर ले ना something about 60.2% ही occupy होता है किसके दोर आप आपकी hexagonal close packing एनी 60.2 या 60.4 60.4 है साहे 60.4% आपके जो होता है इस पेस occupy होता है बाकी जो remaining 39.6% है वो आपका back end रहता है that is वहां पर boyds रहते हैं अब उन boyds को पैचानने की कोसिस करनी है ठीक है ना उन boyds को पैचानने की आपको कोसिस करनी ह है ठीक है ना तो इसकी बात नहीं करें जो important boyds है उनकी बात करेंगे ठीक है ना तो देखिए जड़ा यहां पर समयने की कोसिस कीजिएगा boyd को तो मैं इसको साफ कर रहा हूं जो important है आपकी इसको और close packing से भी थ्री डामेंस भी बनाने कोसिस करेंगे तो देखिए जड़ा अब मैं यहां से आपको boyds बताने की कोसिस कर रहा हूं कि कौन सा boyd कैसा है तो आपकी जो 2D होती है hexagonal close packing in two dimension है उसमें बेटा boyds बनते हैं आपके यह एक boyd यह है और एक boyd यह है ठीक है ना तो समयने कोसिस किजिए इस वाले triangle को अगर मैं बनाने की कोसिस करूं अब मैं इस दौ बन नहीं है यह बोलस आपकी एक यह बन नहीं एक बन नहीं है एक बोलस में अपक्स लांट ऐबर तो यह वह वाइद है ना यह आपका ट्राइगोनल बॉर्ट यह तीन स्फेर से गिरा हुए है तो यहां से हमें एक बॉर्ट पलता चल गया ट्राइगोनल बॉर्ट ठीक है ना अब हम बात करते हैं 3-dimensional close packing की 2-dimensional clear हो गई होगी आपकी packing efficiency में hexagonal close packing in 2-dimensional आपकी more efficient duty है than the top square close packing in 2-dimensional ओके, board के लिए रो गया होगा trigonal board की बात हो गई अब हम बात करते हैं 3-dimensional close packing की तो 3-dimensional close packing के लिए मैं arrangement थोड़ा different बनाने की गोहिज करूँगा तो आप समझने की कोशिश कीजिए का ठीक है ना 3-dimensional close packing इसमें में विटा सबसे पहले मैं बताऊंगा आपका 3-dimensional close packing from number one from two dimension square close packing यानि आपके 3-dimensional close packing को मैं बनाओंगा आपका square close packing से ठीक है तो समयने की कोशिश कीजिएगा आप जड़ा मेरे पास जो square close packing थी two dimension वो वो कुछ ऐसे थी यह items थे इनके just नीचे है यानि parallel में ही other items थे ठीक है और नीचे हाँ है तो यह कुछ item रहे होंगे मारकर है तो कभी कभी पतले की वाज़से आगे पीछे हो सकता है कोई दिक्कत नहीं है आप लोग इसको एजिम करेके चलेंगे अब क्या करना है वेट आपको यह जो लियर थी वो थी आपकी ए ए ए टाप में ने नाम दिया था आपको continue अब आपने क्या करना है और बोले ल यह ताया तो यह तो ए यह तो छी फज संस्ट में है इस कोड़ कलोई प्र विख इंठेंग में वह भी आपकी आपका रहें की कोसिए करेगा आप बहु blaming की फोन हुळाने की कोसिए कर तो समझने की कोसिएगा आप लोग भी छिए था मीरे पास टू डाइमेंशना में इस प निए ठीक देखो उपर वाला सी यहां गहीं होगा इसके उपर वाला स्फिर ठीक रिए तो इसके उपर वाला स्फिर तो मैं ठीड़ी डाइमेंचन तो ऐसे नहीं दिखा सकता तो यह अगर वपी। यह x-axis तो जैड़ आप आप ऐसे दिखाएंगे क्योंकि बोर्ड है तो यहां पर पॉसिबल नहीं यह बैटा सिमिलरली इस वाले के लिए यहां होगा इस फिर और इस वाले के लिए इस फिर ऊपर होगा ऊपर की बात है यह जस्ट इसके ऊपर होगा तो वो ऐसे होगा तो अगर मैं इनको सुसा कोसित करूं इस वाले के टोच में एसा कुछ स्वेर होगा यह ऐसा स्पेर वाथ utiliser हो तो मेरा कहना हम आप यह यह सा होगा है तो यह वाला स्वेर इसके ऊपर नहीं के उपर अपका वि और सी के के ऊपर होगा आपका एफ जी के ऊपर होगा आपका एच इस प्रकार से एक दूसरे के ऊपर आपके एटम्स होएंगे अब क्यूंकि पीछे वाले नहीं आएंगे इसलिए मैं नहीं दिखा सकता आपको टूडी है बोर्ड त्री डामेशन पर बस्ता कैसे की जाए तो थोड़ पहले कितने थे छे थे आपके एक दो चार थे एक दो तीन चार यानि कि नंबर आफ टचंग स्फियर आपके कितने थे किसी भी स्फियर से एक सापसे में बना दे रहा हूं एक दो तीन चार पांच छे साथ आट और एक ये नौ ठीक है अब देखें नंबर आफ टचंग कहा है है कि बन से the procedure फर कि भीटा फ़ोरी तो यह उस वाले से टच अब आपने क्या किया एक इस के ऊपर रख दिया और इसके नीच रख दिया एक ऊपर लेले र और यह बोला नीच होगा तो जब आपका वुबड रूपर एंग बुला नीचे है तो कितना होगा है है आपका क्यूसरी बात कर रहा हूं तो मैं इसको साफ करने की कोशेस कर रहा हूं ठीक है तो किलिएर हो गया ओगा अब 3D close packing है उसको इसको एट close packing से आपने समय ले होगा इसकी insert ले लिया किजिए वैसे को से चीज चीज करिएगा अगर आपने हाथ से draw कर लिए structures, copy पैगा आपने draw कर लिए तो आपको चीजों को समयने में आसाली हो जाएगी बहुत चादा, ठीक है अब नेक्स जो आपका मेनर है उस मेनर को समयने कोई सीच किजीगा तो मैं बहुंगा 3D क्लोज पेकिंग पेकिंग फ्रॉम टूडी है एक्जागोनल और संक्राइब कर देखिए ऐसागोन ने मेरे dummy महुंना चाहिए तो देखिए आधि है क्लोउट पैकि में क्या करता थे पहली लेयर और दूसरी लियर उसके डेप्रायसन में फिर तर्ड योई होति ती वहoton दूसरे से तो उसको ठीक है अब यहां भी हम भी कोशिच कर रहे हैं तो जो एबबी टैप था वो टुडी में था किसमें था ठोडी में था तो देखिए रहां अब मैं पिसे श्कायर में एक बाद इतना के लियर नहीं हो पाता तो जो आपके किया जा सकते हैं मतलब आपकी पैकिंग इपीसेंसी बढ़ा ही जा सके बचूंकि हम समयने की कोशिस कर रहे हैं इसलिए मैं एटम्स को थोड़े दूर रहें करने की कोशिस करूंगा जैसे देखिएगा पहला एटम दूसरा एटम तीसरा चोथा पांचमा सिमिलरली आपको पत फिर उसके बाद ए आ जाता था ठीक है ए आ गया उसके बाद आपका फिर से भी आ गया अब समयने की कोशिस कीजिएगा यह हमारा टू डामेंशन हो गया अब हमें क्या करना है अब हमें थ्री डामेंशन बनाना क्या बनाना है वेटा थ्री डामेंशन तो मैं ऐसी एक लिए कर लाकर उपर रख दो ठीक है इसके तो यह मैं रखूंगा तो देखिए इस रखने की कोसिस कर रहा हूँ है यहां पर भी वाइट से आपके जो फस्त इसमें जो वाइड बनने वो ट्राइंगल वाइड से एक दो तीन यह सब क्या आपके ट्राइंगल बनना है तो क्या रखूंगा तो यह समयने की कोसिस कीजिए यह होगा पहला लेयर ब्लुकुल सेम बैसा ही मैं नहीं आ रख दिया अब नेक्स्ट लेयर देखिए का आप कैसे रखूंगा मैं हुआ है आप देखिए यहां पर बहुत ही ज़ादा गुच-पुच-पुच-पुच मामला हो गया बट अब इसगुच-पुच-पुच मामला को हम क्थम करने जा रहे हैं देखिए एक दो तीन यानि ब्लैक्ति उसके उपर से कैसा आपका रेड बाट है कैसा आपका रेट पाट्ट है वेटा तो एक में मार्कर और ले ले रहा हूं एक आपके पास क्या है रेड पार्ट ठीक है तो यह जो भॉइड बना हमारा भॉइड कैसा हुएगा एक है कि दो है fais this पर उपर से बैट आपका क्या रहा होगा कि उपर से अपका रहा होगा य होगा वे कुछ ऐसी रहा होगा तो इन चार के बीच में इनकी अगर पासपास रख़़वें आपके तो ये ज़ो बॉय बन गया यह जो गोला उपर से इसके आएगा तो चार वोगया न तो इसकोी हम बोलेंगे है यह ट्राइडरल वट क्या बॉलेंगे कि ट्राइडरल वोईड़ ठीक है अगर मैं इसको जॉइन करने की कोशिस करूं तो देखीए कि आप यह आपका क्या बना एक वेटा तब तरी आपको क्या होता है टाइडन टाइब का होता है तो एक ट्राइंगल दो तीन यह तीन हो गए आपके इसको जारा साफ कर दीजिए तो देकी ज़रां एक एक लाका है यहां एक कहां यहां एक कि काहां यहां बीच में क्या बॉयड यह किलियर हो गया ना बहुत साहिए में आ गए होगी आपके ट्रहेडरल वाइड की तो देखी गाए उसके बीच में ठिया तो रहा गया तो थाई ऊपर से आपने एक और गोला रख दिया एक धर हो यह पर से ना तो अब ऑपका होए गय तो इस को बनने को हुस्स कर रहा है देख ही ज़रा आप टी ओके इस ट्रतराइफस वग लग Maori ऐ 살 है ती दिस इज ट्रतरा डमए टी डिस बई 1000 अगर अपने बनाना शीङद लिया Halo आप यह माल देजिया कभी जीवाली में बूलने वाले नहीं है ent 한 अपका ये बात समय में आगे होगी आपके टेट्राइड्रल बॉइट्स की ठीक है ना अब यहां पर हम पैकिंग करेंगे तो यह ज़्याद है कुछड़ों कुछड़ों नहीं है आपको केलियर समय में आ रहा हुआ कि जो सरने बनाए है वो कैसे बनाए है अब देखिए नेक्स्ट के टेट्राइडल बॉ के थे इक वोला जूस्मेद टीन हेरा है ये वाला ओला और यह वाला मूला ठीक है ना चला मैं बनाया दे रहा हूं और त्स वह अमात थ्यागा नेक्स्ट करहरा हूं सारे रए तीन गुला, तीन गुला टी वाले और तीन गुला आपके डॉट वाले, means कैसे, एक, दो, तीन, यह जो तीन गुला है वो आपके डॉट वाले हैं, और यह, एक, दो, और आपका यह तीसरा, यह आपके टी वाले हैं, तो 6 से गिरा गुए जो बॉइड है आपका बड़ा सा, यहां पर जो स्पेस काली उसे घुलेंगे औक टावेड्रल वॉइड अग्टाहेड्रल वॉइड उक्टाहेड्रल वॉइड चीक है औक टाविकल आप सभी नंपढ़ा गुए गा कैसे मनता आपका जो सिंपल तरीके से अगर मैं बनाने क्यों करूं तो आप क्या करेंगे इसको गढ़ा पर बनाना चांदते हैं तो आप चार लेमन लेंगे उसको स्कूर की सिप में रखेंगे कैसे रखेंगे वेटा स्कूर की सिप में आप ऐसे रखेंगे उसको थोड़ा सा तिर्चा बनाए दे रहे हैं आप इसको किसकी सेब में रखेंगे इसको एक एटम आप यहां रखेंगे एक एटम यहां रखेंगे इसको इससे जोड़ना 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 इस आपको क्लियर नजर आयाएगा दिससे ओक्टाहेड्र चीकर ना ओक्टाहेड्रन बनना ही हमारा तो इसे मुलिए ओक्टाहेड्रन अगर यहां से भी समय नहीं आ रहा तो क्लास 11 तो आप पड़के आयो आपने बेटा एक इस्ट्रेक्चर पढ़ाऊगा एसे अप 6 का तो हम ऐ चार चार यानि की एक फेज यह वाला लेफट वाला एक फेज राइट वाला एक पड़के सामने और एक फेज मेरे सामने ठीक वेड़ा सिमिलरली यहीं चार फेज नीचे हो गए तो आठ फेज हो गए तो आपका क्या वन गया ओक्टाइडरल ठीक है ना तो ऑक्टाइडरल बॉइड अगर मैं दिखाने की कोहिस करूं तो दीज आर ओक्टाइडरल बॉइड चीक है ना उसके अदम पर इसमें आगे बढ़ेंगे दीज आ ओक्टाइडरल बॉइड दीज आ ओक्टाइडरल बॉइड चीक है और देखिए जरा एक दो तीन आपका यह है यह भी आपका टैट्राइडरल बॉइड होएगा अगर बेटा मैं यहां पर एटम लगने तो गर मैं इसको कवर अप कर दूं तो यह भी आपका टैट है यह भी औॉर यह भी और और आपका यह भी और वहीगा ऐसे नीची और होइगे जर्म आपर मैं इस ट्रॉक्चिर की बात करो तो एक दो ती चार नो दस ग्यारा-बारा यानिकी बारह और ट्राइडरल को ट्राइडल ऑट कितना ड्राइडल वाइड्स कितना विटा ट्रा- तो आपको दिखाएंगे कहाँ पर आपका ओक्ताइडल वोड्स होता है किसी भी पैकेंग में ठीक है ना तो इसके नुमेरिकल ने डेर्स आ रहे होएंगे तो उनकी बात भाद में करेंगे एक बाद फिर इस रिलेशन को प्रूप करने की कोशिस करेंगे आपको दिखाएंग पर कहाँ पर आपका ओक्ताइडल वोड्स लोगेट होता है कहाँ पर आपका टेट्राइडल वोड्स लोकेट होता अब देखेगा यह जो है आपका यह A, B, A, B टाइप है अगर मैं नीचे वाली लेर को पूरे को A मालन लूँ क्या मालन लूँ बेटा A, तो उसके जस्ट और क्या आपका B, फिर, जब मैं ले क्या हूंगा, तो नीचे वाणी को फिर से ले आँगा उपर, A, फिर से B, तो ये जो टाइप है आपका, वो टाइप है बेटा, A, B, A, B टाइप, क्या आपका, A, B, A, B टाइप, और ये आपको अबर देखने को मिलेगा, तो आपको बेटा देखने को मिलेगा यह HCP में, किसमें है, HCP में, Hexagonal Closed Packing, किसमें देखने को मिलेगा बेटा आपको, Hexagonal Closed Packing, कब, जब आप Tetra Idol के पीछे, यह Tetra Idol वाट लेरा रहा है, तो इस वाले Square के जस्ट पीछे, अब मैं इधर तो नहीं रख सकता ना, तो मैं पी अब आपका यहां से नहा है, इस पर रख दिया, अब आपका यहां से नहा है, इस पर रख दिया, इस पर रख दिया, तो यह होगा, आपका, ABC, ABC टाइप, तो सच टाइप अपर रख दिया, एब बात करेंगे, इसकी, FCC और CCP की, तो यहां पर आपको clear हो गया होगा, आप कभी बच्चे पूछते हैं, सर यहां पर coordination number निकालने कोसिज किए, तो विठा हम आपको बतादू clear कर होगा और पेइकंग से इफीजेंस आपके 74 परसेंट होगी आपका रान बेकार साफ किया किलियर कड़िया तहम ऐसी से तो देखी कि जड़ा मैं बनाने की कोसेच कर रहा हूं ठीके न यह क्या है वेटा आपका एक हेग्जागोन है ऐसे ही हेग्जागोन में बनाने कोहिस कर रहा हूँ दूसरा एक ही रहा होगा यह और एक आपका यह आप देखते रही है आप बनाना सीख जाएंगे और अटोमेटिकली ठीक है ना यह हेग्जागोन में बनाने कोहिस कर रहा हू आपने अपनाना सिख जाएंगे बेटा बस देखते रही है आप इसको ठीक है ना पर इस वाले को मैं अगर यहां पर ले आओं पर इसको मैं से जनकर दूंगा तो देखी जार यह जो मैंने आटम रखा ओव कहा रखाता एक आपका स्वेर यह रहा और गीया एक यह होगा यह की होगा यह जयãy और यह ठीक है अब बेठा यह तो आपके है तो देखो और इनसे टच उएंगे यह वाले गोले इंसे टच अब वाले इसको पूठा के रखो एसे इसको टाज रखो एस बीच वाले को टच करेगा तो तीन आपके हैं छे एटम आपके यहां से आए और तीन एटम आपके यहां से आए अब टोटल कित्ते आए टोटल बहुर होगी दो बाद समय होगी 12 atoms that is coordination number in HCP and FCC is 12 packing efficiency पीछे प्रूफ कर चुकी है ठीक है न तो यहां से आपको coordination number 12 समय में आ गया होगा बहुत अच्छे से ठीक है packing efficiency होगी आपकी 1 dimension में coordination number 2 होता है 2 dimension में coordination number square closer pack होता है hexagonal close packing का आपका 6 होता है 3 dimension में square close packing का आपका coordination number 6 होता है और आपका hexagonal close packing और FCC तो FCC के लिए आपका ABCABC टारेगा और hexagonal के लिए आपका ABAB podemos tap रहेगा न तो FCC का और HCP का जो आपका क्वाडिरेशन नंबर है वो 12 है और अगर मैं इसकी बात करूँ आपके 12 और FC दोनों का 12 है ठीक है ना और पैकिंग इफिजेंसी 74-74 प्रेसेंट है अब बो बोलते है आप लोग के सरहमाई सर्में यह नहीं आया कि हैग्जागोनल में जो चार एटम आप लेके आते थे या जो क्याले के आते थे वो सब के लिए नहीं हो रहा तो उस सब की हम बात बात में करेंगे ठीक है ना पैकिंग इफिजेंसी निखाल नहीं है जब सर्टेकोनल की एक वीडियो उसकी मैं अलग से लेके आऊँगा तो आपको परेशन होने की ज़रूत नहीं है 12 आच है क्या होता है तो घबरान वाली कोई बात नहीं है ठीक है बटा किलियर हो गया होगा आपको समझते रही अच्छे से बढ़ते रही अच्छे से इनसे रिलेटेड जो भी प्रॉल्लम्स होगी हाँ, एक आपको पता होगा tetraidal boards, octidal boards के हमेशा double होते हैं, और अगर मैं बोलू number of items, तो number of items जो भी आपके close packing में होंगे, उसके एक कोल होंगे octidal boards, just double होंगे tetraidal boards, तो उसके basis पर हम पता करेंगे, कौन सा item कहा जाता है, तो एक बात और बता दूँ आपको, जो छोटी board होती है वो trigonal होती है, उससे बड़ी board tetraidal, सबसे बड़ी जो board होती है, वो आपकी octidal होती है तो यह हम बोल सकते है, trigonal board छोटी होती है, उससे बड़ी होती है tetraidal board, और सबसे बड़ी होती है octidal board, तो इस सब के बारे हम बात करेंगे नहीं कौन सा कहा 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 कैसे क्या रहता है तो हम पढ़ेंगे रेडिएस रेसियोगा वारृूम सॉल्ब करेंगे जरूरी नहीं है सारे के साथ स्थ नॉन ब्रभाइर सेंटर आपका नॉन क्लोज होता है उसकी बात करेंगा उस Dong पर बात की बात है तब तक के लिए बाई बाई टेक केर नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिएगा आप लोग